Hello student, welcome to this video. Class twelfth biology के एक और नए video में आप सबका स्वागत है। आज हम Fragmentation देखने वाले हैं। एनसीईआरटी में Fragmentation दिया हुआ है और इसमें कुछ एग्जाम्पल भी दिए हुए हैं। इसको हम बेहतरीन तरीके से समझेंगे। इससे पिछले video आप चैनल Playlist के माध्यम से देख पाएंगे। सभी video आपको चैनल Playlist पर मिल जाएंगे। और ये asexual reproduction यानी अलैंगिक जनन का आखिरी video होने वाला है। उसके बाद हम लैंगिक जनन शुरू करेंगे। उससे पहले मैं बता दूं कि हम कितने topic discuss कर चुके हैं। देखिए, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे मोड्स ऑफ asexual reproduction में हमने स्पोरुलेशन, फिजन, बडिंग इन सबको discuss कर लिया था। यदि आपने इनको नहीं देखा है और इससे पिछले video लाइफ स्पैन वगैरह इन सब के टॉपिक्स को अच्छे से आपको समझना है तो आप पूरा Playlist को विजिट कीजिए, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको आप देख सकते हैं। और इस प्रकार से इस नोट को यदि आप लेना चाहते हैं, पूरा नोट है आपको इस प्रकार से देखिए, चैप्टर नंबर फर्स्ट का पूरा नोट मैंने इस प्रकार से आपके लिए पूरा मैं प्रोवाइड करा दूंगा। तो यदि आप इस नोट को परचेस करना चाहते हैं तो लिंक आपको नंबर का मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, उसके थ्रू आप इसको ले सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, Fragmentation यानी पुनरुद्भवन। देखिए, Fragmentation का मतलब वैसे तो खंडन होता है, जिसका मतलब क्या होता है, फ्रेगमेंट का मतलब होता है कोई भी जीव है यदि उसके शरीर के टुकड़े करे जाएं, उसको खंडित किया जाए और उन टुकड़ों से नया जीव बन जाए तो इस प्रोसेस को Fragmentation बोलते हैं। एनसीईआरटी ने उसमें पुनरु-, पुनरुद्भवन लिखा है। हालांकि पुनरुद्भवन अलग से एक टर्म होता है जिसका मतलब होता है किसी भी अंग का फिर से उद्भव होना। जैसे कि आपने देखा हो छिपकली की जो पूंछ होती है, यदि उसको काट मतलब उसकी कट जाती है तो फिर से वो छिपकली की पूंछ उगाती है, तो इसको हम रीजनरेशन बोलते हैं, ठीक है। लेकिन Fragmentation है थोड़ा अलग है, लेकिन इसको हिंदी में, हिंदी के एनसीईआरटी में पुनरुद्भवन लिखा हुआ है और इंग्लिश के एनसीईआरटी में Fragmentation, इसलिए मैंने इसमें इंग्लिश में Fragmentation लिख दिया, हिंदी में पुनरुद्भवन। तो देखिए इसी प्रकार से आप लिख सकते हैं। यदि आपसे रीजनरेशन अलग से पूछे यानी पुनरुद्भवन, तो उसमें भी आप थोड़ा अलग, अ, लिख कर लिख सकते हैं, लेकिन आपसे पूछेगा नहीं क्योंकि Fragmentation आपका एनसीईआरटी में दिया हुआ है, यही आपसे बोर्ड एग्जाम में पूछेगा, ठीक है। तो चलिए हम इसको देख लेते हैं। देखिए आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, देख पा रहे होंगे ये कोई जीव बना हुआ है, ठीक है, ये कोई जीव है। अब इस जीव के क्या होंगे, टुकड़े होंगे। जैसे यहाँ पर मैंने इसमें तीन टुकड़े किए हुए हैं इसके, तो देखिए इसमें तीन टुकड़े इस जीव के हो रहे हैं। तीन टुकड़ों से यहाँ पर तीन नए जीव बन जाएंगे और यही प्रोसेस आपका Fragmentation कहलाता है। इस एक टुकड़े को फ्रेगमेंट कहते हैं, ठीक है। ये सभी फ्रेगमेंट जो हैं इस, इससे बने हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक फ्रेगमेंट बन गया, दूसरा फ्रेगमेंट, तीसरा फ्रेगमेंट। तो इस प्रकार से एक जीव से कई सारे फ्रेगमेंट ऐसे अलग होते हैं और आपका जो है उसमें क्या होता है, नया जीव, उससे कई सारे नए जीव बनते हैं। ये हाइड्रा में पाया जाता है, स्पाइरोगायरा में पाया जाता है, यूलोथ्रिक्स में पाया जाता है। देखिए यहाँ पर नीचे लिखा हुआ भी है, मैंने आपको लिख भी दिया है Fragmentation. यदि आपसे एग्जाम में पूछा जाए किस प्रकार से लिखना है तो देखिए इस प्रकार से आप लिखेंगे। एनसीईआरटी में थोड़ा ही दिया गया है, इतना ही दिया गया, एग्जाम्पल दिए गए हैं बस, ठीक है। तो देख सकते हैं इस प्रकार से आपको एग्जाम में लिखना है। इस विधि में बहुकोशिकीय जनक पौधे का शरीर या जीव का शरीर दो या दो से अधिक टुकड़ों में टूट जाता है। आपने देखा यहाँ पर दो या दो से अधिक टुकड़ों में टूटा और नई, ठीक है, टूट गया और प्रत्येक टुकड़ा पुनरुद्भवन रीजनरेशन द्वारा एक नई वयस्क संतति में विकसित हो जाता है, ठीक है, विकसित हो जाता है। और यह विधि कई प्रकार के अकशेरुकी जंतुओं में पाई जाती है, यानी लोअर ऑर्गेनिज्म जो हैं, ठीक है, उनमें ये ये विधि पाई जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको Fragmentation याद रखना है। तो ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है, इसलिए मैंने आपको बता दिया है। उसके बाद हम कायिक प्रवर्धन देखते हैं। उससे पहले मैं बता दूं, यदि आपने सभी video नहीं देखे हैं तो चैनल Playlist पर आप जाइए, तभी आपको बेहतरीन तरीके से आगे का समझ में आएगा, क्योंकि asexual reproduction का ये आखिरी video है। इससे पिछले video में हमने asexual reproduction के बहुत सारे टाइप्स को discuss kiya है, बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल के जरिए समझा है, उसको आप समझ सकते हैं, ठीक है। और जो नोट है मैं इस प्रकार से बनाता हूँ कि आप बोर्ड एग्जाम में यदि लिखें, देखिए कई बार ऐसा होता है कि हम समझ लेते हैं चीज़ों को, लेकिन हमें लिखना नहीं, मतलब प्रेजेंट करना नहीं आता कि कैसा हम प्रेजेंट करें ताकि हमें अच्छे नंबर मिले। इसलिए मैं दोनों तरीके से आपको पढ़ा रहा हूँ। साथ ही में मैं ये भी बताता हूँ कि बोर्ड के एग्जाम में कैसे चीज़ों को प्रेजेंट करना ताकि आपका एक भी नंबर ना कटे। तो इस प्रकार से यदि आप लिखेंगे, जैसे Fragmentation उसमें पूछा तो आपको इस प्रकार से लिख देना है, बहुत ही अच्छे तरीके से इस आपको नंबर मिलेंगे। और आपको समझ में मैं, मैं समझाता भी हूँ तो आप समझ भी गए होंगे। ऊपर जैसे मैंने Fragmentation पहले समझा दिया, उसके बाद आपको बता दिया, तो इसमें आपको जो वर्ड दिए गए हैं यानी जो शब्द दिए गए हैं इनका मतलब भी पता होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से चीज़ों को आप याद रखिए और इनको पढ़िए। उसके बाद हम देखते हैं कायिक प्रवर्धन, ठीक है, ये एक topic और दिया गया है अलैंगिक जनन के अंतर्गत। देखिए एनसीईआरटी में कायिक प्रवर्धन यानी Vegetative propagation दिया गया है। मैं आपको इसके डायग्राम भी शो करूंगा ताकि आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। देखिए कायिक प्रवर्धन होता क्या है, देखिए जो पौधे होते हैं उनमें क्या होता है, उनके जो शरीर के कई भाग होते हैं वो नए पौधों को डेवलप कर सकते हैं। जैसे कि कोई बड हो गई, जो बड है वो वहाँ से अलग हो जाएगी पौधे से और उससे नया शरीर बन जाएगा, ठीक है। और भी कई प्रकार हैं, नीचे हम देखेंगे रनर होता है, सकर होता है, राइजोम होता है, बल्ब होता है, ऑफसेट होता है, ट्यूबर होता है, और जो लीफ बड हैं वो भी होती हैं। सबके एग्जाम्पल के थ्रू, डायग्राम के थ्रू हम देखेंगे। देखिए सबसे पहले इसको जान लेते हैं ये होता क्या है। कायिक प्रवर्धन पौधों में होने वाला एक प्रकार का अलैंगिक जनन है। ये तो हमें पता है कि हम अलैंगिक जनन पढ़ रहे हैं, ये अलैंगिक जनन ही है क्योंकि इसमें दो पेरेंट इन्वॉल्व नहीं होते हैं रिप्रोडक्शन के लिए, यानी एक ही जनक ये जीव बनाते हैं, ठीक है। इसमें जिस, जिसमें पौधों के कायिक अंग, कायिक अंग जैसे जो होते हैं वेजिटेटिव जो वेजिटेटिव ऑर्गन होते हैं, जैसे तना, जड़ और पत्ती का प्रयोग नए पौधे उगाने में किया जाता है। ठीक है, जैसे जड़ हो गया, तना हो गया और पत्ती, इनके कुछ भाग टूटकर नए पौधे बना सकते हैं, इसलिए इसको क्या बोलते हैं हम, कायिक प्रवर्धन। पुराने पौधों में विभिन्न, देखिए पुराने पौधों में पुराने पौधों में विभिन्न अंगों में उपस्थित कायिक प्रवर्ध या प्रोपोग्यूल्स या अंकुर को जब अनुकूल परिस्थितियां, नमी दी जाती है, नमी या ताप जब दी जाती है, तब भी नए पौधों में विकसित होने लगते हैं। ठीक है, तो ये आप सिंपल सा लिख सकते हैं, कायिक प्रवर्धन आपसे पूछा जाएगा तो। ठीक है, और साथ ही आप इनके उदाहरण भी दे सकते हैं। एनसीईआरटी में उदाहरण भी आपको दिए गए हैं, जैसे कि आलू का कंद दिया गया है और अदरक का प्रकंद दिया गया है। ठीक है, तो इनको आप लिख सकते हैं। साथ ही में पादपों में कायिक प्रवर्धन की इकाइयाँ भी दी गई हैं, जिन्हें भी आपको पढ़ना है। ठीक है, देखिए मैं पहले आपको एग्जांपल दे देता हूँ, उसके बाद मैं आपको एनसीईआरटी में जो डायग्राम है उनको भी समझा देता हूँ। ठीक है, तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। देखिए पादपों में कायिक प्रवर्धन की जो इकाई होती है, जैसे वेजिटेटिव प्रोपोग्यूल्स जो होते हैं, वो देखिए रनर होता है, रनर होता है, सकर होता है, राइजोम होता है, बल्ब होता है, ऑफसेट होता है, ट्यूबर होता है और बड होती है। ठीक है, ये होते हैं। देखिए मैंने एग्जाम्पल यहाँ पर बगल में लिखे हुए हैं। जो रनर है, जैसे जो ग्रास होता है, घास, उसमें क्या होता है, उसका जो तना होता है, एक प्रकार से बोल सकते हैं, वो क्या होता है, हॉरिजॉन्टली, यानी कि यहाँ से, जैसे यहाँ पर एक घास का पादप लगा हुआ है, वो यहाँ से इस प्रकार से हॉरिजॉन्टली दूसरा इस, मतलब स्टेम है, इस प्रकार से ग्रो करेगा और यहाँ पर एक नया पौधा उत्पन्न हो जाएगा। इसी प्रकार से इससे इस, और, और भी इस प्रकार से, मतलब इस प्रकार से घास फैलती है। आपने देखा हो घास कितनी जल्दी फैल जाती है, तो ये रनर होता है। ठीक है, सकर भी उसी टाइप से है, बस सकर में होता ये है कि जो मेन प्लांट बॉडी लगा हुआ है, ठीक है, जो मेन प्लांट बॉडी देखिए यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कोई प्लांट बॉडी है इस प्रकार से, ठीक है, इस प्रकार से कोई प्लांट है ये, ठीक है, तो इसमें देखिए आप यहाँ पर देखेंगे ये जो स्टेम है, ठीक है, ये स्टेम है, तो यहाँ पर देखिए ये जैसे ये अंदर है स्टेम के, मतलब ये भूमि के अंदर है, तो ये जो इसका स्टेम है, तो यहाँ से निकलकर इस प्रकार से ये से जाएगा स्टेम और दूसरा पौधा बना लेगा, मतलब इसी से निकलकर यहाँ से अंडरग्राउंड जाएगा और यहाँ से निकल जाएगा। ठीक है, तो ये होता है सकर, ये आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर नया पौधा फिर बन जाएगा, तो ये आपका सकर हो जाएगा, जो कि किसमें पाया जाता है, याद रखना है आपको, पाइनएप्पल में पाया जाता है। ठीक है, राइजोम क्या होता है, केला और अदरक में पाया जाता है, इसको हम डायग्राम के थ्रू अभी देखते हैं, एनसीईआरटी में इसका डायग्राम भी दिया गया है। ठीक है, बल्ब यानी प्याज और लहसुन में बल्ब के थ्रू होता है कायिक प्रवर्धन। जो प्याज होती है, आपने देखा होगा बल्ब के जैसा उसका स्ट्रक्चर होता है वो, ठीक है, वो अंदर होता है यानी अंडरग्राउंड होता है, ठीक है, प्याज और लहसुन में। ऑफसेट जो होता है इकोर्निया या जेल हाइसेंथ होता है, इसका भी एनसीईआरटी में दिया गया है एग्जाम्पल के थ्रू, और उसको हम इसके डायग्राम में देखेंगे तो आपको जल्दी समझ में आ जाएगा, ठीक है। ट्यूबर जो होता है आलू, आलू में आप देखेंगे ट्यूबर के थ्रू होता है। और वर्ड्स जो होती है वो वरायोफाइलम में होता है, लीफ वर्ड होती है, यानी कि उसकी जो पत्ती होती है, पत्ती के मार्जिन पर वहाँ पर बड निकलती है और वो अब बड जो है पत्ती से गिर जाती है, उससे नया पौधा बन जाता है, ठीक है। तो चलिए हम इसके जो एनसीईआरटी में दिए गए हैं डायग्राम, इनको हम देख लेते हैं तो आपको क्लियर होगा। देखिए देखिए reproduction in organism में आपके देखिए Vegetative propagation के अंतर्गत देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं Vegetative propagation in angiosperm, ठीक है। तो जो एंजियोस्पर्म प्लांट हैं उनमें वेजिटेटिव देखिए पहला है आई ऑफ पोटैटो। देखिए पोटैटो में हमने देखा ट्यूबर, ये ट्यूबर ही है पूरा, ठीक है। ये जो तना होता है अंडरग्राउंड, ये ट्यूबर होता है। इसमें क्या होता है, कई प्रकार के नोड्स होते हैं, ठीक है, ये नोड्स होते हैं और नोड्स ही यहाँ पर देखिए ये आई के फॉर्म में होते हैं। देखिए इस प्रकार का स्ट्रक्चर आपको दिख रहा होगा, ये आंख जैसा होता है, इसको हम आई यानी आंख बोलते हैं। तो आलू की आंखें यदि आपसे पूछा जाए तो ये आंखें किसमें पाई जाती हैं, आलू में पाई जाती हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे यही इन्हीं से जो होती हैं जर्मिनेटिंग आई बड जो है निकलती हैं, ठीक है। ये जर्मिनेटिंग आई बड को हिंदी में बोल सकते हैं हम, देखिए इसको अंकुरणशील आंख कलिका बोल सकते हैं, ठीक है। आपकी हिंदी के एनसीईआरटी में मैं रखा हुआ हूँ, उसमें देखा मैंने, तो अंकुरणशील आंख कलिका इसको हम बोलते हैं। तो ये जो है यहाँ से जो कलिका ये निकली हुई है, इससे यदि आप इसको काट देंगे, यहाँ से काट देंगे इस पार्ट को, तो ये यदि आप इसको अंकुरण करने के लिए ज़मीन में लगाएंगे तो यहाँ से एक नया पौधा निकल आएगा और उस उसमें कई सारे इस प्रकार से आलू बन जाएंगे, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। राइजोम का हम देख लेते हैं। राइजोम जो होता है वो पाया जाता है जिंजर में, ठीक है, यानी कि अदरक में। तो अदरक में पाया जाता है। यहाँ पर देखिए मैंने बताया कि आपको जो यहाँ पर जो स्टेम, हालांकि हम जानते हैं कि आलू और ये जिंजर ये स्टेम होते हैं, अंडरग्राउंड तना होता है भूमि के अंदर। तो इसमें देखिए आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर ये नोड्स आपको दिख रहे होंगे, ठीक है। यहाँ पर एक नोड ये है, ये नोड, इस प्रकार से नोड्स से क्या होगा, यहाँ से आपकी बड निकलती है, किसी भी तना में नोड से बड निकलती हुई, ठीक है। और इस बड से नया जो है प्लांट बनता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये जो बड है ये नोड से निकली हुई है और इन बड से नया प्लांट बन जाएगा। चूँकि यदि आप इसको काट भी देंगे तो इसमें नोड तो होता ही है और इस नोड से आपकी बड निकल आती है, ठीक है। बड को कलिका हम हिंदी में बोल सकते हैं। देखिए मैं दोनों में इसलिए बताता हूँ क्योंकि यदि आप इस प्रकार से पढ़ेंगे ना आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। कई लोगों को हिंदी यदि वो पढ़ रहे रहते हैं, उनको इंग्लिश में यदि किसी ने बोल दिया तो बिल्कुल कुछ समझ नहीं आता, इसलिए मैं दोनों आपको बताता हूँ ताकि आपको प्रॉब्लम भी ना हो और इंग्लिश में भी आपको वो चीज़ें समझ में आए, ठीक है। तो इंग्लिश पर आप ज़्यादा फोकस कीजिए, बायोलॉजी ऐसा सब्जेक्ट होता है जिसमें आपको इंग्लिश के थ्रू पढ़ना ही बेहतर रहता है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जिंजर में ये एडवेंटिशियस रूट होती हैं। एडवेंटिशियस रूट का मतलब होता है जो रूट अपनी ओरिजिन, मतलब रूट कहाँ से निकलती है, रेडिकल से निकलती है, लेकिन रूट रेडिकल से ना निकल कर कहीं और से निकले उसे हम एडवेंटिशियस बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो रूट है एडवेंटिशियस रूट, कई प्रकार की इसमें रूट पाई जाती हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तो जिंजर में क्या हो जाएगा, राइजोम हो जाएगा, और पोटैटो में ट्यूबर होता है और इसमें आई भी ये निकली हुई होती है, ठीक है। दोनों ही आपको याद रखना है। उसके बाद देखिए एनसीईआरटी में जो डायग्राम दिए गए हैं उसके अंतर्गत सी नंबर पे आप देख सकते हैं दिया गया है वल्विल इन अगेव, ठीक है। तो ये होती है वल्विल इन अगेव। अगेव का जो वल्विल होता है, देखिए ये जो लीफी स्ट्रक्चर है, मतलब ये पत्ती जैसा स्ट्रक्चर है, इसको वल्विल बोलते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से अगेव में होता है, ठीक है, आपका Vegetative propagation. और डी नंबर पर है लीफ बड ऑफ ब्रायोफाइलम। ब्रायोफाइलम में देखिए यहाँ पर जो मार्जिन है, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से जब होता है पत्ती इस प्रकार से होती है, ठीक है, ये इस प्रकार से है। तो यहाँ पर जो ये जगह है इसको, इस पूरे को लीफ मार्जिन बोलते हैं और इस जगह को नोचिस बोला जाता है, ठीक है। ये जगह नोच होता है और इस नोच से आपका क्या होता है, बड निकलती है। इस प्रकार से कोई बड निकलेगी और इस बड से क्या होगा, ये बड जो है नए प्लांट को डेवलप कर सकती है। तो यहाँ से आपका नया प्लांट डेवलप होगा और ये गिर जाएगा इस पत्ती से नीचे और नया प्लांट आपका डेवलप हो जाएगा। तो ये आपको याद रखना है लीफ बड ऑफ ब्रायोफाइलम, ठीक है। उसके बाद देखिए ई नंबर में दिया गया है ऑफसेट ऑफ वाटर हाइसिंथ, यानी कि जो ऑफसेट है भूस्तारिका इसको इंग्लिश में बोलते हैं इस ऑफसेट को, लेकिन आप ऑफसेट ही याद रखिए, ठीक है, क्योंकि वो थोड़ा ज़्यादा कठिन हो जाता है हिंदी में। ऑफसेट होता है, ठीक है। ये किसमें होता है, जल हाइसिंथ, इसको हम वाटर हाइसिंथ बोलते हैं। इसमें क्या होता है, देखिए इसमें क्या होगा, जैसे ये मेन प्लांट बॉडी है, यहाँ से आपका स्टेम निकलेगा, उसी प्रकार से जैसा हमने उसमें साकार में रनर, रनर में देखा था, तो इस प्रकार से निकलेगा। ये इसको, इस स्ट्रक्चर को ऑफसेट बोलते हैं और इससे नया प्लांट बॉडी इस प्रकार से बनेगा और ये बहुत ही जल्दी फैलता है। इसीलिए इसको जो है आप देखेंगे एनसीईआरटी में अभी दिया है, मैं हम मैं आगे बताऊंगा इसको जो इसको बोलते हैं, ठीक है। इसमें देख सकते हैं आप यहाँ पर, देखिए मैं बता रहा हूँ आपको भी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप बिल्कुल याद रखना। यहाँ पर आप देख सकते हैं, चूँकि मैं हिंदी की में ही दिखाता हूँ आपको ताकि आपको क्लियर रहे, कोई भी दिक्कत ना आए। देखिए आप यहाँ पर देखेंगे हिंदी की एनसीईआरटी में दिया हुआ है, इसे बंगाल का आतंक कहा जाता है, ठीक है। चूँकि मैं ये टॉपिक कवर इसलिए कर रहा हूँ, कभी आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछ ले, ऑब्जेक्टिव भी पूछे जाते हैं, इसलिए इसको आपको ध्यान रखना चाहिए। इसको जलाशयों की महाविपत्ति वाटर हाइसिंथ को अथवा बंगाल का आतंक कहा जाता है। ये क्या करता है, जल में बहुत ही ग्रो करता है, वो जल की जो ऑक्सीजन है उसको खींच लेता है, जिससे वहाँ की मछलियाँ मर जाती हैं। हालांकि चैप्टर नंबर थर्टीन और फोर्टीन में आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि ये क्या होता है, बंगाल का आतंक इसको कहा जाता है।
ठीक है, एक प्रकार का खरपतवार है, यह जल से ऑक्सीजन खींच लेता है, इसके परिणामस्वरूप मछलियाँ मर जाती हैं, ठीक है। और ये बहुत ही कम समय में ये जलाशय को ढक देता है, इससे छुटकारा पाना बहुत ही कठिन होता है, ठीक है। और ब्रायोफाइलम में हम देख ही चुके हैं, देखिए यहाँ पर देख सकते हैं ब्रायोफाइलम या पत्थर चटा की पत्तियों में ये जो होता है अपस्थानिक या एडवेंटिशियस कलिकाएं उत्पन्न होती हैं, जिसके थ्रू नया पादप उत्पन्न होता है। तो इस प्रकार से हमने देखा आपका अलैंगिक जनन यहाँ पर समाप्त होता है, ठीक है। उसके बाद हम लैंगिक जनन स्टार्ट करेंगे। तो मैंने जैसा कि आप सबको बताया हुआ है, इसी प्रकार से आपको नोट बनाना है और इस प्रकार से आपको पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा ये अलैंगिक जनन समाप्त हुआ। अलैंगिक जनन के जितने भी video हैं आपको चैनल के Playlist पर मिल जाएंगे, वहाँ से आप देख पाएंगे, ठीक है। उनको ज़रूर देख लेना, क्यों क्योंकि आपका अलैंगिक जनन पूरा मैंने उसमें आपको topic वाइज समझाए हुए है video के माध्यम से, तो उसमें आप ज़रूर देखना, ठीक है। नोट को कैसे लेना है मैंने बता ही दिया है, आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, नोट को भी आप ले सकते हैं पीडीएफ के फॉर्म में, ठीक है। तो thanks for watching, और नए video जल्द ही आएगा, उसके लिए आप इंतज़ार करिए, उसमें हम लैंगिक जनन discuss करेंगे। Thanks for watching, मिलते हैं अगले video में।